नमस्कार, Drishti PCS चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित जो हालिया घटनाक्रम है उससे जुड़ी हुई जो जानकारियां हैं वो प्रश्नोत्तर फॉर्मेट में लेकर उपस्थित हुए हैं। तो आइए बिना किसी देरी के आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज के सेशन का पहला सवाल। पहला सवाल है, हाल ही में हैदरपुर आर्द्रभूमि को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है, बताइए उत्तर प्रदेश में कुल कितने रामसर साइट हो गए हैं? क्वेश्चन है आठ, नौ, दस और ग्यारह। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। हाल ही में हैदरपुर को एक किस रूप में, तो वेटलैंड के रूप में, आर्द्र भूमि के रूप में रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। और ये हैदरपुर कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश में ही है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कुल कितने रामसर साइट उत्तर प्रदेश में हो गए हैं। ऑप्शंस के हिसाब से जो इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन बी नौ। यानी कि पहले से कितने आर्द्रभूमि थे, पहले से कितने वेटलैंड थे, वो आठ थे। अब एक और बढ़ करके वो टोटल नौ आर्द्रभूमियाँ कहाँ हो गई हैं? उत्तर प्रदेश में हो गई हैं। अच्छा, यहाँ पर आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आर्द्रभूमि या वेटलैंड के कॉन्टेक्स्ट में रामसर का जो यहाँ पर नाम है रामसर साइट, इसे रामसर साइट क्यों कहा जाता है? बहुत ही बेसिक सा ये क्वेश्चन है। रामसर साइट इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ईरान में रामसर नामक स्थान पर ही विश्व भर के, दुनिया भर के जो आर्द्र भूमियाँ हैं उनके संरक्षण को लेकर कर के पहली दफ़ा बैठक हुई थी और एक कन्वेंशन आयोजित किया गया था। इसी लिहाज से जब भी अब किसी भी आर्द्र भूमि को दर्जा दिया जाता है इस तरीके से, तो उसे रामसर साइट की संज्ञा दे दी जाती है। ये कहाँ पर है रामसर? ईरान में एक जगह है, है ना। तो इसी लिहाज से इसे रामसर साइट या फिर रामसर आर्द्र भूमि के तौर पर जाना जाता है। भारत में यदि रामसर साइट की बात की जाए तो भारत में कुल अब कितने हो गए हैं? सैंतालीस, सैंतालीस रामसर साइट हो गए हैं। पहले कितने थे? छियालीस थे। एक जो हैदरपुर वाला है उसे जब ऐड कर दिया जाए तो अब भारत में टोटल सैंतालीस रामसर साइट हो गए हैं, है ना। भारत में कुल रामसर साइट्स एट प्रेजेंट, है ना, ये आज की बात है। हो सकता है कि कल के दिन में एक और वेटलैंड ऐड हो जाए तो फिर कल का डेटा चेंज हो जाएगा। At present as for now 47 Ramsar sites हैं इंडिया में। क्लियर? अच्छा, अब जबकि उत्तर प्रदेश की बात चल रही है और उत्तर प्रदेश में टोटल नौ रामसर साइट्स हो गए हैं, तो बाकी जो आठ रामसर साइट्स हैं वो कौन-कौन से हैं इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। नवा तो हैदरपुर हो ही गया है, इसके अलावा एक है नवाबगंज, दूसरा है पार्वती अगरा, तीसरा है समन, चौथा है समसपुर, पांचवा है सांडी, छठा है सरसई, सातवां है सूर सरोवर। और जो आठवां है वो है ऊपरी गंगा नदी। ठीक है ना। तो ये टोटल आठ हैं, नवाबगंज, पार्वती अगरा, समन, समसपुर, सांडी, सरसई, सूर सरोवर और ऊपरी गंगा नदी। एक खास रीजन में इसका जो फैलाव है उस पार्टिकुलर रीजन को वेटलैंड के रूप में, रामसर वेटलैंड के रूप में संज्ञा दी गई है, है ना। अब यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि जो समन से लेकर के सूर सरोवर तक है, एस से हैं, स, समन, समसपुर, सांडी, सरसई, सूर सरोवर। ये याद रखने के दृष्टिकोण से मैं बता रहा हूँ कि कभी यदि इस तरीके से परीक्षा में सवाल बने कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से उत्तर प्रदेश के रामसर वेटलैंड्स में शामिल हैं, तो आप एक अंदाज़ा उस दौरान लगा सकते हैं यदि सामान्य तौर पर याद न रहे तो, है ना। तो ये टोटल आठ वेटलैंड्स हैं उत्तर प्रदेश में, प्लस एक जो नवा है वो हैदरपुर हो गया है। अच्छा, एक और बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि इन सभी में, ये सभी नौ में सबसे बड़ा जो रामसर वेटलैंड है उत्तर प्रदेश की बात की जा रही है, तो वो है ऊपरी गंगा नदी वाला जो वेटलैंड है, ये सबसे बड़ा रामसर वेटलैंड के तौर पर है, है ना। और सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है नवाबगंज रामसर साइट। ठीक है, ये उत्तर प्रदेश पार्टिकुलर के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। सबसे बड़ा है ऊपरी गंगा नदी वाला वेटलैंड और सबसे छोटा है नवाबगंज वाला वेटलैंड, है ना। तो इस तरीके से ये टोटल कितने हैं? टोटल वर्तमान में नौ वेटलैंड्स हैं उत्तर प्रदेश में। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन सर्किट कहाँ बनाया जा रहा है? ऑप्शन है गोरखपुर, कुशीनगर, लखनऊ और वाराणसी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, वाराणसी में सबसे बड़ा पर्यटन सर्किट बनाया जा रहा है। आज ही के डेट में तेरह दिसंबर 2021 को आज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में ही एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट का शुभारंभ भी किया है, काशी विश्वनाथ प्रोजेक्ट, है ना। समाचारों में ये बहुत ही अधिक है और इसी जगह पर सबसे बड़ा पर्यटन सर्किट बनाया जा रहा है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ।
सवाल है, केन बेतवा लिंक परियोजना में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला शामिल नहीं है? ऑप्शंस हैं झांसी, महोबा, ललितपुर और उन्नाव। यहाँ पर ध्यान रखिएगा प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न में पूछा जा रहा है कौन सा जिला शामिल नहीं है, तो नहीं है कि कॉन्टेक्स्ट में सवाल है। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, उन्नाव इस परियोजना के अंतर्गत शामिल नहीं है। बाकी झांसी, महोबा, ललितपुर और एक और है बांदा, है ना। ये चार जो जिले हैं उत्तर प्रदेश के, वो सभी चार जिले इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत शामिल हैं, जबकि उन्नाव शामिल नहीं है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत मैं आपको बताऊं तो टोटल तेरह जिले हैं, ठीक है। ये तेरह जिले जो हैं वो नौ एमपी से और चार यूपी से हैं, ठीक है। तो उन चार में तीन है कौन? झांसी, महोबा और ललितपुर, और फोर्थ कौन सा है? बांदा। ये चार जिले इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत यूपी से शामिल हैं और बाकी जो नौ जिले हैं वो मध्य प्रदेश से शामिल हैं। यहाँ ध्यान रखिएगा कि जो केन बेतवा लिंक परियोजना की बात की जा रही है, इसमें केन नदी से बेतवा नदी में पानी का ट्रांसफर किया जाना है, है ना। कई बार इस तरीके से इंटरव्यू वगैरह में सवाल बन जाते हैं, पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ ध्यान रखना होगा कि केन नदी से बेतवा नदी में पानी का ट्रांसफ़र किया जाना है इस प्रोजेक्ट के माध्यम से। केन नदी का उद्गम कहाँ पर है? तो ये जबलपुर में है, एमपी में। और बेतवा नदी का उद्गम कहाँ पर है? ये एमपी में ही रायसेन में है, है ना। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ केन और बेतवा उद्गम, ये कहाँ केन नदी का कहाँ पर है? ये जबलपुर के पास में है। और जो बेतवा नदी है इसका उद्गम है रायसेन जिले में। और जो केन है, केन यमुना से कहाँ पर मिलती है? यहाँ पर इसका जो विलय है यमुना में, ये कहाँ पर हो जाता है केन नदी का? तो ये हो जाता है मुजफ्फर सॉरी फतेहपुर में, फतेहपुर यूपी, फतेहपुर यूपी के पास इसका विलय हो जाता है यमुना में। अच्छा, इससे संबंधित एक और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ ध्यान में रखिएगा केन के कॉन्टेक्स्ट में कि यमुना जब गंगा में मिलती है तो यमुना में गंगा के मिल, यमुना के गंगा में मिलने से पहले केन जो है यमुना में मिलने वाली सबसे अंतिम नदी है। बात समझ में आ रही है ना कि यमुना जब गंगा में मिलती है तो इसे गंगा में मिलने से पहले अंतिम जो यमुना की सहायक नदी है वो कौन सी सहायक नदी यमुना में जाकर मिलती है? वो नदी है केन।
एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा कि चंबल, सिंध, बेतवा, केन इस तरीके से ये क्रोनोलॉजी में उत्तर पश्चिम से पूरब दिशा में इनका जो प्रवाह है वो इस हिसाब से है। चंबल, सिंध, बेतवा, केन इस हिसाब से, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। कई बार क्रम में पूछ लिया जाता है, तो वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में इस तरीके से ये, और ये यमुना में मिलती चली जाती हैं, ठीक है, और यमुना फिर गंगा में मिल जाती है। क्लियर? तो इस तरीके से ये जो अरेंजमेंट है चंबल, सिंध, बेतवा और केन का इस दिशा में इस तरीके से है। क्लियर? बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन हैं जिला और उत्पाद। जिला में दिया हुआ है आजमगढ़, अमरोहा, अयोध्या और बस्ती। उत्पाद में दिया हुआ है ब्लैक पॉटरी, संगीत वाद्य यंत्र, गुड़ और लकड़ी के खिलौने। तो पूछा गया है सुमेलित नहीं है। आजमगढ़ ब्लैक पॉटरी से सुमेलित है, यानी आजमगढ़ में ब्लैक पॉटरी जो है एक बेहतर उत्पाद के तौर पर मिलता है और यह एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत इसे शामिल किया गया है। उसी तरह अमरोहा संगीत वाद्य यंत्र सही सुमेलित है, अयोध्या गुड़ सही सुमेलित है। यहाँ पर मुजफ्फरनगर भी ऐड कर लीजिएगा, मुजफ्फरनगर में भी जो है वो गुड़ one district one product के अंतर्गत ये आता है मुजफ्फरनगर। बस्ती लकड़ी के खिलौने है ना, तो ये नहीं है, ये सुमेलित नहीं है। ये क्यों सुमेलित नहीं है? बल्कि ये है कि बस्ती में लकड़ी के खिलौने नहीं, बल्कि ये काष्ठ शिल्प के लिए प्रचलित है, काष्ठ शिल्प है ना। इसे आप इंग्लिश में लिख सकते हैं वुडन क्राफ्ट, वुडन क्राफ्ट, ठीक है। काष्ठ शिल्प के लिए बस्ती प्रचलित है। किस योजना के तहत? तो एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत। लकड़ी के खिलौने यहाँ पर नहीं, बल्कि लकड़ी के खिलौने की बात की जाए तो वो चित्रकूट के लिए वो प्रसिद्ध है। चित्रकूट में लकड़ी के खिलौने पाए जाते हैं। इस एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत उन्हें चित्रकूट के अंतर्गत रखा गया है। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने निम्नलिखित में से किसे special education zone बनाने की बात कही है? ऑप्शन है गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ और अयोध्या। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए गोरखपुर। जैसे S E Z special economic zone होता है, उसी तरीके से ये special education zone के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, जिसमें विद्यार्थियों को अच्छे तरीके से, बहुत ही वेल मेंटेन तरीके से शिक्षा दी जाएगी और उन्हें विश्व स्तर के नागरिक बनाने की कवायद की जाएगी। ये एक मंतव्य जारी किया गया है और गोरखपुर में इसके बनाने की बात की गई है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा।
आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान में डिजिटल साक्षरता के मामले में किस राज्य के लोग सबसे आगे हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। ये जो प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान है, ये आप इसे इस नाम से जान सकते हैं, पीएम जी दिशा, है ना। इसी का पूरा नाम प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान है, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान, ठीक है ना। यहाँ पर ऑप्शंस में है झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश जो है इसमें सबसे आगे है डिजिटल साक्षरता के कॉन्टेक्स्ट में, डिजिटल लिटरेसी। अगला सवाल देखते हैं। उत्तर प्रदेश डिफेंस कॉरिडोर के तहत brahmos missile unit की आधारशिला किस जिले में रखी जाएगी? ऑप्शंस हैं झांसी, आगरा, लखनऊ और चित्रकूट। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, लखनऊ में इस कॉरिडोर के तहत brahmos missile unit की आधारशिला रखी जाएगी। मैं आपको बता दूं कि ये जो डिफेंस कॉरिडोर है, इस कॉरिडोर का निर्माण उत्तर प्रदेश में किस एजेंसी के अंतर्गत किया जा रहा है, कौन सी एजेंसी इसकी नोडल एजेंसी है? तो आपने यदि नाम सुना होगा U P E I D A, मैंने पहले भी इसके संदर्भ में चर्चा की है। जो भी एक्सप्रेस वेज उत्तर प्रदेश में बनाए जा रहे हैं वो इसी के तहत बनाए जा रहे हैं, Uttar Pradesh expressway industrial development authority, है ना। इसी के तहत इस कॉरिडोर का भी निर्माण किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में। भारत में, पूरे भारत में अभी तक दो राज्यों में इस तरीके से डिफेंस कॉरिडोर बनाने की बात की गई है, जहां एक तरफ तमिलनाडु है और दूसरा है उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर लखनऊ में brahmos missile unit को बनाए के संदर्भ में आधारशिला रखने की बात की जा रही है, है ना। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है, उत्तर प्रदेश में मुफ्त राशन वितरण का महाअभियान कब शुरू किया गया? 29 नवंबर 2021, 2 दिसंबर 2021, 8 दिसंबर 2021 और 12 दिसंबर 2021। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, डेट से संबंधित कई बार सवाल बन जाते हैं। तो ऑप्शन डी 12 दिसंबर 2021, यानी कि कल के दिन, संडे के दिन यह जो अभियान है, यह अभियान शुरू किया गया है। नाम क्या है? मुफ्त राशन वितरण का महाअभियान, है ना। जो भी राशन कार्ड धारक हैं उन्हें इस अभियान के तहत दोगुना राशन उपलब्ध कराने की कवायद की गई है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल देखते हैं, उत्तर प्रदेश में औद्योगिक क्लस्टर सबसे ज्यादा कहाँ है? ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर, अमेठी और आजमगढ़। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, कानपुर में सबसे अधिक क्लस्टर्स हैं। औद्योगिक क्लस्टर्स की बात की जा रही है तो इस लिहाज से यदि देखा जाए तो सबसे अधिक औद्योगिक क्लस्टर कहाँ पर है? वो कानपुर में है, है ना। आगे देखते हैं, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल का रजिस्ट्रेशन हुआ है? उत्तर प्रदेश, दिल्ली, महाराष्ट्र और गुजरात। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल के रजिस्ट्रेशन के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। हाल ही में जो परिवहन मंत्री हैं, देश के परिवहन मंत्री हैं श्री नितिन गडकरी जी, उन्होंने एक सवाल के जवाब में और ये बयान दिया कि सबसे अधिक जो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्ट्रेशन है उसमें उत्तर प्रदेश जो है सबसे आगे है। आपको मैं बता दूं कि F A M E FAME India scheme के तहत इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं उनके प्रमोशन के कॉन्टेक्स्ट में एक कवायद की जा रही है और इस माध्यम से कोशिश की जा रही है कि अधिक से अधिक देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का उपयोग किया जाए। चूँकि जीवाश्म ईंधन जिस हिसाब से प्रदूषण फैलाने के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं, उसके विकल्प के तौर पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अपनाने की बात की जा रही है। F A M E FAME India, FAME India का मतलब क्या हुआ? Faster adoption and manufacturing of electric vehicles. इसमें हाइब्रिड व्हीकल्स भी ऐड हैं, है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इन इंडिया, ठीक है, इसमें हाइब्रिड व्हीकल्स भी ऐड हैं इस स्कीम के तहत। तो फेम इंडिया के तहत यह जो कवायद है की जा रही है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के रजिस्ट्रेशन में नंबर वन पोजीशन पर है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखते हैं, shyama prasad mukherjee rurban mission का नोडल मंत्रालय कौन है? ऑप्शन है आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय और जनजातीय मामलों के मंत्रालय। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी ग्रामीण विकास मंत्रालय। यहाँ ध्यान रखिएगा कि इस मिशन के माध्यम से नाम क्या है? रूरबन। रूरबन कैसे बना है? रूरबन बना है रूरल और अर्बन मिला कर करके बन गया है रूरबन, है ना। यानी कि गांवों का इस तरीके से विकास किया जाए इस मिशन के माध्यम से, ताकि जो गांव हैं वो गांव तो रहे ही, लेकिन उनमें जो शहरी सुविधाएं हैं वो भी वहां पर उपलब्ध करवाई जा सकें। पक्की सड़कें, जो क्लासरूम है बच्चों के लिए, बच्चों के पढ़ने के लिए, वो स्मार्ट क्लासरूम की व्यवस्था हो, हॉस्पिटल बहुत ही उन्नत फैसिलिटीज़ से युक्त हों, है ना, इस तरीके से कोशिश की जाए। इसलिए इसका नाम रखा गया है रूर्बन मिशन। और इसे पूरा क्या कहा जा रहा है? Shyama prasad mukherjee rurban mission. और यह जो मंत्रालय है कौन सा मंत्रालय है? ग्रामीण विकास मंत्रालय। अगला क्वेश्चन देखते हैं, DG shakti portal का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? महिलाओं की सुरक्षा, साइबर सुरक्षा, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों से, या फिर स्मार्टफोन और टैबलेट के वितरण से। नाम से आप समझ रहे होंगे डीजी यानी कि डिजिटल के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, और यह ऑप्शन डी यानी स्मार्टफोन और टैबलेट के डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यह स्मार्टफोन और टैबलेट के वितरण की बात की गई है और इस पोर्टल का जो संबंध है इसी से है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल है, पीएम मोदी ने 2016 में किस जिले के उर्वरक संयंत्र की आधारशिला रखी थी जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन हैं जौनपुर, आजमगढ़, गोरखपुर और मिर्जापुर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी गोरखपुर। चूंकि हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है इसलिए ये चर्चा में है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये शुरुआत कब की है? 2016 में इसकी आधारशिला रखी गई थी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। अब इसे उद्घाटन किया गया है तो गोरखपुर इसका सही जवाब है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। तो आज की चर्चा में हम यहीं तक सीमित रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में उत्तर प्रदेश से संबंधित और भी जो महत्वपूर्ण घटनाक्रम रहे हैं उनके साथ उपस्थित होंगे। तब तक पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।